इस तरीके का कभी भी question आपको mathematics में दिख जाए और कहें कि find x, x की value find out करना है तो आपको simply बस 8 को x से multiply करना है, 8 into x हो जाएगा, pass वाले को pass से और दूर वाले को दूर से multiply करेंगे तो 12 into 6 करेंगे, equal करेंगे और 12 into 6 करेंगे आप और फिर इनको solve करेंगे तो x is equal to 12 into 6, 8 को denominator में हाँ divide करेंगे और solve करने के बाद आपको x की value मिलेगे, cancel करेंगे आप तो 2, 4 जा 8, 4, 3 जा 12, और 2, 3 जा 6, 3 into 3, 9, मतलब x की value आपको 9 मिल जाएगे